क्या आपको भी infertility की समस्या है? आप भी pregnancy कंसीव नहीं कर पा रही हैं? तो मेरे हर वीडियो को देखिए, मैंने काफ़ी सारे आपको जो है नॉलेज दिया है, काफ़ी सारे चीज़ों पे वीडियो बनाया है। आज का मैं वीडियो बना रही हूँ seed cycling पे। देखिए फ्रेंड्स, seed cycling पे एक और मैंने वीडियो बनाया है कि उसमें मैं बताई हूँ चार प्रकार के Seeds को पंद्रह दिन दो प्रकार के लेने हैं, पंद्रह दिन दो Seeds लेने हैं, कैसे कैसे लेने हैं। उस वीडियो को भी आप देखेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है। लेकिन इस चीज़, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि Seeds खाने में आप कौन-कौन सी गलतियाँ कर जाती है। Seeds एक ऐसी चीज़ होती है फ्रेंड्स कि उसके अंदर एक लाइफ छुपा है, उसके अंदर एक जीवन छुपा है जो कि आप लोगों को नहीं पता। आप लोग समझती हैं कि अरे ये बेकार चीज़ है, लेकिन ये बेकार नहीं होती, ये काफ़ी बेनिफिट होती है। अगर आपने इसको लगातार एक से दो महीना इस्तेमाल कर लिया तो आपके बॉडी के अंदर जितनी भी कमियां होंगी, जितने भी हार्मोनल इश्यूज होंगे, सारे दूर हो जाएंगे। आप इसे प्रयोग करके देखिएगा। सबसे पहले तो Seeds खाने में लोग क्या-क्या गलतियां कर जाते हैं और कौन-कौन से Seeds आपको पावरफुल हैं और आपको पावरफुल होने की वजह से आपको infertility की दूर की समस्या दूर करेंगे, आपके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस की समस्या दूर करेंगे, पीसीओडी, थायराइड, हर चीज़ को दूर करने में ये Seeds काफ़ी सक्षम होते हैं। एक Seeds को जब आप ज़मीन के अंदर रोप देती हैं, गाड़ देती हैं, तो उसमें से एक सुनहरा सा पौधा निकल के आ जाता है। वही पौधा जब बड़ा होता है तो आपको फल देता है, सब्जियां देती हैं, आपको बहुत सारी चीज़ देते हैं, छाया देती है, काफ़ी सारी चीज़ देती हैं। तो ये समझ सकते हैं कि Seeds आपके लिए कितना बेनिफिट होता है। इस Seeds में vitamin E, good fat, mineral और कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपके जो पुरुष के स्पर्म हैं और महिला के एग हैं, इन दोनों की क्वालिटी को बेस्ट बना देता है, जिससे कि जब आपका एग और स्पर्म मिलते हैं, फर्टिलाइज करते हैं, तो उसमें कोई भी एरर नहीं आते हैं, वो अच्छे से फर्टिलाइज हो जाता है और अच्छे से आप कंसीव कर पाती हैं। बीज में इतने ताकत होते हैं।
तो फ्रेंड्स,
यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि Seeds खाने में आप कौन-कौन सी गलतियां करती हैं और कौन-कौन से पॉपुलर Seeds हैं। सबसे पहले तो chia seeds है। ये Seeds आपको इसमें खनिज, गुड फैट, इसमें विटामिन्स काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। ये आपके ओवरी के फंक्शनिंग को सही करता है और काफ़ी सारे इसमें न्यूट्रिशन होते हैं जो कि आपके यूट्रस की जो भी कमियां हैं उसको दूर करता है। हार्मोनल इश्यूज़ को भी, जो इश्यूज होते हैं हार्मोन के, उसको भी ठीक करता है। दूसरा है pumpkin seeds. ये भी Seeds आपको infertility की प्रक्रिया को दूर करने में आपको काफ़ी बेनिफिट देता है। जो है pumpkin seeds कद्दू के बीज को बोलते हैं, ये आपको काफ़ी आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इसके बाद आता है sunflower sunflower seeds में सिलेनियम बहुत अच्छी मात्रा में मिलती है, जो कि आपके पीसीओडी में एग की क्वालिटी को boost करने में आपकी काफ़ी हेल्प करता है।
Seeds.
sunflower seeds में और भी काफ़ी न्यूट्रिशन मिलते हैं, गुड फैट हो गया, और भी उसमें तत्व होते हैं जो कि आपके infertility की प्रक्रिया को दूर करते हैं। तो ये सीड्स को भी आपको अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना इसके बाद आती है sabja के Seeds.
करना चाहिए।
ये Seeds तुलसी की बीज भी इसे बोला जाता है। ये Seeds जिनकी बॉडी में हीट होती है उनको अच्छी मात्रा में दिया जाता है और पुरुषों को अच्छी मात्रा में दिया जाता है क्योंकि उनके स्पर्म की क्वालिटी कमज़ोर होती है, उनके स्पर्म की क्वांटिटी क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, इसीलिए उनको दिया जाता है sabja के Seeds की उनके स्पर्म की क्वालिटी अच्छी हो। और जिनके बॉडी में हीट होती है तो ये कूलिंग बहुत होता है, तो कूल यानी कि ठंडा रखने के लिए जिनकी बॉडी में हीट है उसको ठंडा रखने के लिए sabja के सीड Seeds देना चाहिए infertility में। ये भी काफ़ी आपको बेनिफिट देगा आपकी बॉडी में अगर हीट ज़्यादा रहती है तो। इस Seeds को आपको ऐसे नहीं लेना चाहिए। इस जो sabja का सीड है इसको आपको पानी में भिगो देना है। उसके बाद आपको स्मूदी में, रायता में, दही में या फिर किसी भी अन्य प्रकार की सब्जियों में, किसी भी चीज़ में जिसमें भी आपको अच्छा लगे स्मूदी में आपको लेकर इसे इस्तेमाल करना चाहिए। ये आपके लिए रामबाण इलाज होता है अगर आपकी बॉडी में हीट है तो। इसके बाद फ्रेंड्स अब जानते हैं कि इस Seeds को लेने में महिलाएं, पुरुष गलतियां क्या करते हैं, कौन-कौन सी मिस्टेक करते हैं जो कि इस Seeds को जो लेते हैं मिस्टेक्स की वजह से इसकी बेनिफिट जो है हार्मफुल में बदल जाती है।
सबसे पहले तो
chia Seeds को कैसे लेना चाहिए? देखिए फ्रेंड्स, chia Seeds में इतना न्यूट्रिशन होता है, ये तो इतना ये प्रोटीन से भरपूर होता है कि इसको एक दिन में यानी 24 घंटे में मैक्सिमम आप दो चम्मच खा सकते हैं, खा सकते हो। इसको अगर आप ड्रिंक कोई तैयार कर रहे हो उसमें इसको भिगो दीजिए दो से चार पाँच घंटे के लिए और उसमें नींबू डालिए, इसको डालिए और ये ड्रिंक आपका एक न्यूट्रिशन और इसका infertility की जो है ड्रिंक तैयार हो गया। ये काफ़ी आपको बेनिफिट देने वाला है। इसके बाद pumpkin सीड हो गया, Seeds हो गया। इसके बाद sunflower Seeds हो गया। इसको आपको इस्तेमाल कैसे करना है, अगर आप मार्केट से लेकर कोई भी Seeds आ रहे हैं, अगर वैसे फॉर्म में नहीं खा पा रहे हैं तो इसको हल्का सा आप रोस्ट कर लें, कढ़ाई में हल्का सा रोस्ट करके अपने डाइनिंग टेबल पे रख लें और इसको दो च-, दोनों को मिला लीजिए और दो च-, एक चम्मच अपना जब भी छोटी छोटी मोटी भूख लगे खा लीजिए। इसके अलावा आप लड्डू में भी डाल सकते हैं या फिर आप कोई सब्जी में भी डाल सकते हैं, किसी चीज़ में भी आप डाल के खाइएगा, ये काफ़ी अच्छा लगता है खाने में, कोई इसका स्वाद बुरा नहीं लगता है। काफ़ी इसकी मात्रा केवल आपको एक या दो चम्मच, वो भी बड़ा वाला चम्मच नहीं, जो बिल्कुल छोटा वाला चम्मच आता है ना, उसी से एक या दो चम्मच लेना है, इससे अधिक आपको नहीं लेना चाहिए, नहीं तो इसका साइड इफ़ेक्ट भी आपको झेलना पड़ेगा।
अच्छा लगता है।
क्योंकि आप एक बार में कम से कम दो से तीन Seeds तो रखे ही होंगे खाने के लिए, तो आप एक बार में दो से तीन Seeds खाइए, लेकिन एक दो चम्मच से अधिक नहीं।
इन Seeds को पुरुष महिला कोई भी खा सकता है, सबको जो है फ़ायदा करेगा और आपके infertility की प्रक्रिया को boost करेगा। आप एक तीन महीने इस्तेमाल करके देखिएगा, मेरे कहने से आपको बेबी कंसीव ज़रूर होगा, क्योंकि जितने भी आपको हार्मोनल इश्यूज है ना सारे ख़त्म हो जाएंगे इन Seeds को लेने से।
इसकी।
लेकिन ज़्यादा ये नहीं कि अरे बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है, इसको दिन भर खाते रहें, नहीं, केवल एक बार आपको लेना है, दिन भर नहीं लेना चाहिए, नहीं तो इसके साइड इफ़ेक्ट भी आपको झेलने पड़ेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर। और आप बोलेंगे कि मैडम ने बताया इसका साइड इफ़ेक्ट।